Grand Canal उत्तर और पूर्वी चीन में विभिन्न प्रमुख नदियों को जोडने वाली परसपर जुडी नहरों की एक प्रणाली है, जो मध्यकालीन और पूर्व आधुनिक चीन के दौरान उत्तर और दक्षिन के बीच एक महत्वपूर्ण जलजनित परिवहन बुनियादी धांचे के रूप में कार्य करती है, यह दुनिया का सबसे लंबा कृत्रिम जलमार्ग और यूनेसको विश्व धरोहर स्थल है, ग्रांड कैनाल का मुख्य तना, जिसे चीनी लोग जिंग हांग ग्रांड कैनाल के नाम से जानते हैं, माना जाता है कि इसका विस्तार एक साला सोच्छेटर किमी है और इसे छी मुख्य उपखंडों में विभाजित किया गया है, जिआंगन नहर हांगजो में कियान तांग नदी से झेंज यांग में यांगतजी नदी तक चलती है, यंग जहों में यांगतजी से हुआई आन में हुआई नदी तक आंतरिक नहर, जो सदियों से पीली नदी के पूर्वपाथ्छै क्रम के साथ इसका जंक्षन भी थी, पीजिनिंग के पीछे की जीलों से लू नहर और पीली नदी के वर्तमान मार्ग से लिनकिंग में वेई नदी तक लिनक्विंग से तियांजिन में हाई नदी तक दक्षणी नहर और बीजिंग के बाहरी इलाके में तियांजिन से टोंगजू तक उत्तरी नहर जैसे यह जेज जियांग, जियांगसू, शेडॉंग, हेबेई, तियांजिन और बीजिंग के प्रांतों और नगर पालिकाओं से होकर गुजरता है। 2014 में चीनी सरकार और यूनेसको ने पूर्व टोंगजी और यूंगजी नहरों के साथ हांगजो से निंगबो तक पूर्वी जे जियांग नहर को ग्रैंड कैनाल के आधिकारिक घटकों के रूप में मान्यता दी। जो अब ग्रैंड कैनाल है उसका सबसे पुराना खंड पावियों शताबदी ईसापूर्व की शुरुवात में चीन के वसंत और शरद रथुकाल के संघर्शों के दौरान वू और यू राज्यों के लिए आपूर्ती और परिवहन मार्ग प्रदान करने के लिए पूरा कि जो दक्षिन में उपजाओ जियांगनान क्षेत्र को पश्चिम में उसकी राजधानी लोयांग और सुदूर उत्तर में उसकी सेनाओं से जोडता था। राजवंश के तहट अतिरिक्त नहरों ने चांगान को और भी पश्चिम में आपूर्ती की जबकि मुख्य मार्ग के साथ रुकने वाले शहर सामराज्य के आर्थिक केंद्र बन गए। उचे बांधों को जान बूज कर तोड़ दिया जाता था।